उडिसा वहानगा अस्टेशन के पास हाथसे का सिकार हो चुकी कोरो मुंडल की गिंती तेश के मसहूर प्रीमियम प्रेनू में होती है इस ट्रेन को Kings of South Eastern Railway के नाम से जाना दाता है इस प्रेस्टिजियस ट्रेन में शफर करना उस रूट के यात्रियों की क्वाइस होती है और यह ट्रेन पच्छिम मंगाल राज्य कोलकाता में हावडा के सालिमार अस्टेशन से चैन्नेई Central Railway Station के बीच चलती है आपको बता दे जनवरे 2022 से पहले कोरोमंडल एक्सप्रेस हावडा से चलती थी यह ट्रेन भारत में सबसे पहले की सुफरफास्ट ट्रेनों में से एक है कोलकाता और चैन्नेई की यात्रा करने वाले अधिकांस लोग इस ट्रेन को पसंद करते हैं और यह ट्रेन पूरे साल खचाखच भरी रहती है जहां तक इस ट्रेन की बात करे तो काफी पुराना इत्यास रह चुका है साल 1977 में इस ट्रेन का सुरुवात हुआ था जी आँ दोस्तों कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन का उधगाटन 6 मार्च 1977 को किया गया था इस ट्रेन को अब साउथ इस्टन रेलवे जोन अफरेट करती है इसे पहले BNR अर्थात बंगाल नागपूर रेलवे के नाम से जाना जाता था यह ट्रेन 1662 किलोमेटर की यात्रा 25 घंटे 30 मिनट में पूरी करती है और इसके चोंगदा अश्टोपेज है अगर इस ट्रेन की नाम की बात की जाए तो चोल वंस के छेत्र को तमील में चोल मंडलम कहा जाता था जिसका सावदाविक अनुवाद चोलों का छेत्र है इसी से कोरो मंडल सब्द की उत्पत्ती हुई कोरो मंडल टट भारती प्रयाइदीव के दक्षिन पूर्वी टट को दिया गया नाम है बंगाल के खाणी के साथ भारत की पूर्वी टट को कोरो मंडल टट कहा जाता है और इसलिए इस ट्रेन को यह नाम दिया गया क्योंकि यह कोरोमंडल टटकी पूरी लंबाई को पार करते। बीते साम हुई घटना की बात की जाये तो आपको बता दें ओडिशा के बाला सोर में बहानगा अस्टेशन के पास सुक्रबार आनी दो जून 2023 की साम करीब 7 बजे कोरोमंडल और हावडा एक्सप्रेश ट्रेनों की टककर एक मालगाड़ी के साथ हो गई जिससे यह भीसन हाथसा हुआ मौके पर बचावती में अपना कारे कर रही है परवावित लोगों को हर संभब साहता परदान की जा रही है इस हाथसे को लेकर राश्पती से परदान मंतरी तक ने गहरा दुख जताया है जानकारी के मुताबिक आपको बता दें ऐसा नहीं है कि यह पहली घटना है इसके आगे भी कई घटना है कोरोमंडल के साथ घट चुकी है आपको याद होगा 15 मार्च 2002 को हावडा चेन्नी कोरोमंडल एक्स्प्रेस के लगवग साथ डिब्बे नेलोर जिले के कोवरू मंडल में पदगू पडू रोड अवर ब्रीज पर पटरी से उतर गये थे जिससे एक सो से अधिक यात्री घायल हो गये नेलोर जिले में मुख्य रेल ट्रेक की खराब इस्तिती को दुरगटना का कारण बना गया 13 फरवरी 2009 तो कोरोमंडल एक्स्प्रेस उडिसा में भूनेश्पर से लगवग 100 किलोमेटर दूर जाजपूर क्योजोर रोड के पास पटरी से उतर गई जिसमें कम से कम 15 लोग मारे गए और कई खायल हो गए पटरी से उतरने का कारण ग्यात नहीं अब उस जगा पर ट्रेन धीमी रफ्तार से गुजरती है दुरगटना के समय कोरोमंडल एक्स्प्रेस 115 किलोमेटर परती घंटा की गती से चल रही थी 30 दिसमबर 2012 की सुबह ओडिशा के गंजम जिले में कोरोमंडल एक्स्प्रेस की चपेट में आने से 6 हातियों की मौत हो गई थी ट्रेन में सवार एक बैड रोल अटेंडेंट की भी दुरगटना में मौत हो गई थी 14 जनवरी 2012 को लिंग राज रेल्वे स्टेशन के पास चन्नई से आ रही कोरोमंडल एक्स्प्रेस की एक जनरल डिबे में आग लग गई हालनकि इसमें किसी को कोई चूट नहीं आई क्योंकि तुरंत फायर विगेट को बुलाया गया और 20 मिनट के भीतर आग पर काबू पालिया गया 18 अप्रेल 2015 को निदादा वोलू जंक्सन पर ट्रेन में आग लग गई जिसमें दो बोगियां छती ग्रष्ट हो गई गटना के दोरान किसी के हातात होने की सूचना नहीं है